Hello guys, welcome back to my channel. और आज हम लोग घर में बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत ही टेस्टी समोसे बनाते हैं। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को पुश करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। स्टफिंग के लिए ये हम आलू के समोसे बना रहे हैं तो उसकी पहले स्टफिंग तैयार करते हैं। थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और ये हरी मिर्च है, इसमें ज़्यादा कुछ मसाले हम लोग नहीं डालेंगे, बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएँगे। और ये जीरा डाल लिया, करीब एक चम्मच जीरा डालेंगे। आप चाहें तो आलू को बॉयल कर सकते हैं, लेकिन मैंने कच्ची ही आलू को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के बनाया है। ये मेरे बच्चों को और मेरी फैमिली में सभी को बहुत पसंद है। तो जीरा जब तड़का जीरा का लगाने के बाद इसमें हम डाल रहे हैं हरी मिर्च। अगर ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप मिर्च को ज़्यादा डाल सकते हैं। ये देखिए आलू को बहुत छोटे-छोटे टुकड़ों में हमने काटा है। अब इसमें थोड़ी सी हल्दी डालेंगे, करीब आधा चम्मच हल्दी डाल लिया है और हींग डालेंगे। इसके बाद इसी में आलू हम डाल देते हैं और मुश्किल से तीन से चार मिनट में, मैक्सिमम फाइव मिनट में ये आलू बहुत अच्छे से पक जाती हैं। स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं। जैसा भी आप नमक खाते हो, आप तीखा वो थोड़ा तेज़ खाते हैं या मीडियम खाते हैं या लाइट खाते हैं, जैसा भी है उसके स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। और लगभग आधा कप पानी डालेंगे, जिससे आलू अच्छे से पक भी जाएं और बहुत टाइम भी वेस्ट नहीं हो। अब इसको ढक के पका लेते हैं। बीच में इसको चलाते रहेंगे जिससे आलू नीचे से चिपकेंगी नहीं। और ये है लहसुन। लहसुन को हमने थोड़ा सा ग्रेट कर लिया है, तीन चार कली लहसुन की ग्रेट कर ली है। और साथ में अदरक को भी ग्रेट कर लेंगे। एक चम्मच के आसपास अदरक भी ग्रेट करके ले लेंगे। अब ये देखिए आलू को हम लोग थोड़ा सा दबा कर देख लेंगे पकी कि नहीं।
अब हमारी आलू बिल्कुल पक चुकी है तो इसमें गरम मसाला, थोड़ी सी लाल मिर्च, लगभग एक चम्मच गरम मसाला डालेंगे। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और ये अदरक और लहसुन दोनों का ही जो हमने क्रश क्रश करके रखा है, इसको डाल देंगे। और इसको पहले नहीं डालेंगे ऑयल में, बाद में ही डालेंगे तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा रहता है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा चटपटा बनाने के लिए हम इसमें नींबू का रस डाल रहे हैं। इसके सीड हाथ में ही आ जाएँगे, इस तरह से हम करेंगे तो इसके सीड हाथ में ही आ जाएँगे और धनिया पत्ती डाल दी। लीजिए स्टफिंग के लिए आलू बिल्कुल तैयार हैं, रेडी हो गई हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स करके हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। चलिए अब डो तैयार कर लेते हैं। तो इसमें हमने दो कटोरी मैदा लिया है और आधा कटोरी हमने आरारोट ले लेंगे। इसे हमें बहुत ज़्यादा मोयन डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसमें थोड़ी सी अजवाइन डाल ली है और एक चम्मच सॉल्ट डाल लिया है। अब इसको नॉन, ये ऑयल है, एक से डेढ़ चम्मच ऑयल डाला है। अब इसको पानी डालने से पहले हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब पानी डाल के हम इसका डो तैयार करेंगे। डो थोड़ा सा कड़ा ही रखेंगे, जैसे कि पूड़ी का आटा रखते हैं, उस तरह का डो तैयार करेंगे। ये देखिए, डो थोड़ा सा टाइट ही होना चाहिए। अब इसकी एक बड़ी सी पूड़ी जैसी बेल लेंगे।
बीच से इसको काट लेंगे। मेरी कोशिश यही है कि समोसे का शेप दूँ, क्योंकि कभी कभी तो समोसे का शेप बहुत अच्छा आ जाता है, लेकिन कभी हो सकता है अच्छा ना हो, लेकिन इसमें टेस्ट का कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये थोड़ा सा आटा लेकर उसमें मैदा लेकर और थोड़ा पानी डाल लिया है, जिससे ये ग्लू का काम करेगा। ये समोसे की साइड को चिपकाने के लिए वर्क करेगा। अब बीच में स्टफिंग भरकर इसको समोसे का ही शेप देंगे। ये देखिए, लग रहे हैं ना समोसे। कुछ लोग इसको सिंघाड़ा भी बोलते हैं। ऐसे ही सारे समोसे हम तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो बाद में भी स्टफिंग भर सकते हैं। पहले उसका शेप बना लें और बाद में स्टफिंग भरें। अब चलिए तलने के लिए सारे समोसे हमारे तैयार हैं। ये ऑयल डाले थे, मैंने वेजिटेबल ऑयल लिया है, आपको जो भी अच्छा लगता हो आप वो ऑयल ले सकते हैं। इसमें सारे समोसे मीडियम आंच में, मध्यम आंच में ही पकाना है, तेज़ नहीं करना है। अगर आपने तेज़ कर दिया तो समोसे का जो उसके ऊपर की कोटिंग है, ये आटे की लेयर है, ये बिल्कुल पूड़ी जैसी मुलायम हो जाएगी। इसको मीडियम आंच में ही धीरे धीरे पकाना है, जिससे ये क्रंची रहेगा। लीजिए, बिल्कुल क्रंची हो चुके हैं। अब ये निकालने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है। हम लोग खाने के लिए बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। और चटनी के साथ आप इसे सर्व करिए, पूरी फैमिली के साथ एंजॉय करिए। Thanks for watching.